जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel OmSportsAcademy Tosham. दोस्तों, एक बहुत बड़ी भर्ती निकली है लास्ट स्टूडेंट के लिए। इस भर्ती के बारे में बात करें उससे पहले बात करते हैं, हमारे देश के अंदर महामारी फैली हुई है कोरोना। अब इसमें कोरोना में अपने आप को सुरक्षित रखें दोस्तों, मास्क और सैनिटाइज़र का प्रयोग करें, अपने आप को इंसुलेट रखें, ज़्यादातर फालतू की जगह ना जाएं, ठंडी चीज़ों का उपयोग कम से कम करें और पढ़ाई करते रहें घर पर रहकर। अब बात करते हैं दोस्तों इस भर्ती के बारे में। ये जो भर्ती का नाम है jag entry scheme, ये भारतीय सेना की एक ब्रांच है। जैग का फुल फॉर्म होता है judge advocate general. तो इसमें भारतीय सेना में अफसर बन सकते हैं जो हमारे लॉ स्टूडेंट हैं, लड़के और लड़कियां। यहाँ पर भारतीय सेना में अफसर बनने का सुनहरा मौका है लड़के और लड़कियों के लिए। इसके फार्म स्टार्ट हो चुके हैं। फार्म की जो डेट है वो 6 मई 2021 1500 आवर्स से लेकर 4 जून 2021 1500 आवर्स तक लास्ट डेट है ये। यहाँ पर आप फार्म भर सकते हैं। फार्म भरने के लिए general, OBC, SC, ST, male, female किसी के लिए भी कोई चार्ज नहीं है, सिर्फ एप्लीकेशन फ्री है। आपको सिर्फ फार्म भरना है। फार्म आप ज्वाइन indian army की साइट पर जाकर भर सकते हैं। उसके अलावा जो इसकी एज कट ऑफ है वो जुलाई से ली गई है, 1 जुलाई 2021 से। तो मैक्सिमम एज है वो मिनिमम एज 21 ईयर्स और मैक्सिमम 27 साल, 21 से 27 साल आपकी उम्र है। आप नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ लेना दोस्तों। ये जो है वो एसएससी के तहत होती है भर्ती। एसएससी आपको पता है शॉर्ट सर्विस कमीशन जो लेते हैं, इसके अंदर 10 साल के लिए टर्नओवर होता है दोस्तों। आप 10 साल के लिए शॉर्ट सर्विस कमीशन ले लेते हैं, भारतीय सेना में अफसर बन जाते हैं। और अगर आप इसको एक्सटेंड करवाते हैं तो 4 साल तक और एक्सटेंड करवा सकते हैं, 14 ईयर तक कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपकी एसीआर वगैरह सही हैं, आपका ने काम सही किए हैं, आप फिट हैं, तो आप परमानेंट कमीशन में भी पीसी कमीशन हो सकते हैं इसके अंदर। तो अब बात करते हैं दोस्तों, जो शॉर्ट सर्विस कमीशन है वो लॉ स्टूडेंट के लिए, लॉ ग्रेजुएट, इसके अंदर दो प्रकार के बच्चे फार्म भर सकते हैं। एक बच्चे जिन्होंने डिग्री की हुई है, कोई भी बीए, बीएससी और उसके बाद एलएलबी की 3 साल के लिए एलएलबी की डिग्री ली हुई है, तो वो फार्म भर सकते हैं इसके अंदर। लेकिन उनके पास 55% मार्क होने चाहिए उनके।
एलएलबी की डिग्री में। उसके अलावा कई स्टूडेंट क्या होते हैं, प्लस टू के बाद सीधा क्लैट का एग्ज़ाम देकर पाँच साल के लिए अपने एलएलबी की डिग्री करते हैं पाँच साल की। तो उनके लिए भी यही शर्त है कि पचपन परसेंट मार्क होने चाहिए फार्म भरने के लिए। दूसरी शर्त है दोस्तों कि उसका बार जो काउंसिल होती है उसके अंदर रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है और जो मार्क हैं वो पचपन परसेंट होने चाहिए। ये दो ही शर्त हैं। इसमें मैन के लिए छः वैकेंसी हैं और वोमेन के लिए दो वैकेंसी हैं दोस्तों। तो आप फार्म भर सकते हैं, ऑनलाइन फार्म स्टार्ट हो चुके हैं। तो आपको डेट बता दी गई है। फार्म भरने के लिए आपको पता ही है, आपके सारे आईडी, पासवर्ड, जो भी सारे डॉक्यूमेंट सभी इसमें लगेंगे, आपके फ़ोटो वगैरह सभी। और ये आपको उसको ध्यानपूर्वक पढ़ लेना। पहले इस पूरे नोटिफिकेशन को जा कर के ना ये ज्वाइन indian army की साइट पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा, या कोई और जो साइटें हैं उनके ऊपर भी ये नोटिफिकेशन है, जैसे सरकारी रिजल्ट है और हैं, इस प्रकार की साइटों के ऊपर भी उन्होंने डाल रखे हैं। तो आप ये हमारे इससे भी आप इस इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इस पूरे नोटिफिकेशन को हमारे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया रहेगा। तो आप पूरा ध्यान से पढ़ें दोस्तों नोटिफिकेशन को। अब बात करते हैं इसकी डिटेल में किस प्रकार से क्या होता है। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें, जो भी लड़के और लड़कियां जो लॉ स्टूडेंट हैं, मैन एंड वोमेन, उनके लिए एप्लीकेशन इनवाइट की गई है, वो अनमेरिड होने चाहिए। सबसे पहले तो मेल और फीमेल अनमेरिड जो ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं जिन्होंने एलएलबी किया हुआ है तो वो फार्म भर सकते हैं। उसके बाद उनकी नागरिकता है वो भारतीय होना चाहिए। एज लिमिट आपको बताई दी इक्कीस से सताईस साल। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको बताई दी एलएलबी और प्लस टू के बाद पाँच साल की। बार काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। वैकेंसी आपको बता दी, मैन के लिए छः, वो मैन के लिए दो। उसके बाद आपको बता ही दिया कि टर्नओवर जो एंगेजमेंट है वो सर्विस का जो है वो एसएससी के तहत रहेगा, शॉर्ट सर्विस कमीशन लिया जाएगा, वो दस साल के लिए होता है, चार साल आप एक्सटेंड करवा सकते हैं। उसके बाद आप परमानेंट कमीशन में भी तब्दील हो सकते हैं। उसके लिए आप फिट होना ज़रूरी है, आपका स्टेबल होना चाहिए, फिट होना चाहिए, जो भी एसीआर वगैरह हैं आपकी वो। उसके बाद आपको बता दें, आपको छः महीने का पीरियड दिया जाएगा। आपका सिलेक्शन होने के बाद अगर आप छः महीने तक ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपका जो ज्वाइनिंग है वो डिसमिस कर दी जाएगी। उसके बाद उसके बाद आपको बताएं जो आपकी हैं जो सर्विस के लिए कंडीशन रहेंगी एज ए अफसर, वो आपकी एसीआर वगैरह सही होनी चाहिए। और ये है ना, भारत सरकार जब भी चाहे इसको कमीशन को भंग भी कर सकती है एज गवर्नमेंट, वो उनके ऊपर है, भारत सरकार के ऊपर। ऐसा नहीं कि भाई आप इसमें लग गए तो हट नहीं सकते। एज ए तीन महीने का आपको नोटिस देकर रिजाइन मांग लिया जाएगा आपसे। इस प्रकार से ये रहता है इसके अंदर।
उसके बाद आपकी जो ट्रेनिंग है वो 49 वीक की होती है और ये ट्रेनिंग ओ टी ए चेन्नई में होती है। ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी है चेन्नई के अंदर, वहाँ पर इसकी एक ब्रांच है अपने jag की, वहाँ पर आपको रिपोर्ट करनी है आपका सिलेक्शन होने के बाद, तो आपको वहाँ पर ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। ट्रेनिंग 49 वीक की है और जब आप सफलतापूर्वक लगभग एक साल मान लो आप, तो सफलतापूर्वक आपने ट्रेनिंग करने के बाद में आपको पोस्ट ग्रेजुएट माना जाएगा और post graduate diploma in defence में आपको मैनेजमेंट एंड स्ट्रेटेजिक स्टडी का आपको डिप्लोमा दिया जाएगा और ये डिप्लोमा यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास से रहेगा। अगर आप बीच में छोड़ना चाहो तो आपको जो है कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, आप बीच में छोड़ नहीं सकते इस प्रकार से। उसके लिए आपको बता रखा है कि बारह हज़ार नौ सौ आठ रुपये पर वीक, ये तीस जून तक है, तीस जून दो हज़ार इक्कीस तक का रेट बताया है। उसके बाद अगर आगे छोड़ते हो तो उसके बाद आपको आठ परसेंट और मिला करके देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आप ट्रेनिंग को बीच में नहीं छोड़ सकते, नहीं तो उसका खर्चा आपको उठाना पड़ेगा कॉस्ट का, ट्रेनिंग का। उसके बाद इसमें इस प्रकार से रैंक रहेंगे: lieutenant, captain, major, lieutenant colonel, colonel, time scale, colonel, brigadier, major general. इस प्रकार से आपका प्रमोशन का क्राइटेरिया है। ये आपके जो पे स्केल है वो लेवल दस से शुरू होता है, छप्पन हज़ार सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ स्टार्टिंग है। आपको मिलिट्री सर्विस पे भी मिलती है इसके अंदर, पंद्रह हज़ार पाँच सौ पर मंथ फिक्स है। इस प्रकार से आपको ये पे स्केल बता दिया कैडेट के लिए, और ट्रेनिंग के दौरान भी आपको जो छप्पन हज़ार सौ रुपये पर मंथ मिलेंगे एज ए स्टाइफंड खर्चे के लिए। तो इस प्रकार आप ट्रेनिंग करें, ट्रेनिंग के अंदर आपको पैसा भी मिलेगा और आपको सभी प्रकार के अलाउंसेज आपको लागू हैं। पैरा अलाउंस हैं, पैरा रिजर्व अलाउंस हैं, प्रोजेक्ट अलाउंस हैं, स्पेशल टेक्निकल हैं, हाई एटीट्यूड अलाउंस, उसके बाद Siachen allowance, glacier uniform allowance, ration, transport allowance, children education allowance, hostel subsidy, army group insurance fund, A G I F. इस प्रकार से आपको सभी प्रकार की जो सुविधाएं होती हैं एक अफसर की, सभी मिलेंगी आपको। आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं? अप्लाई के लिए हमने बता दिया कि आप ज्वाइन indian army की साइट पर जाकर वहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन रहता है अफसर के लिए, वहाँ पे आप क्लिक करिए, फार्म भर सकते हैं। इस प्रकार से फार्म भरने के बाद और अपने जो हैं सारे डॉक्यूमेंट वगैरह सेल्फ अटेस्टेड करके रखें और इनको भेजना भी पड़ता है इनकी ब्रांच को, एक सेट को।
उसके बाद आपका इसके अंदर जो है सिलेक्शन का जो Procedure रहता है दोस्तों, उसका लिए बता दें आपको डॉक्यूमेंट क्या चाहिएंगे। सबसे पहले जो आपकी ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट मार्कशीट है, ग्रेजुएशन की डिग्री है, जो आपने ग्रेजुएशन की है in case of LLB three year की है उसकी, या अगर पाँच साल की की है तो एलएलबी वो डिग्री, मार्कशीट ऑल जो सेमेस्टर सिस्टम है। इस प्रकार से जो भी आपने रजिस्ट्रेशन कराया बार काउंसिल में उसका और रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह, तो इस प्रकार से आप ये सभी डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे, आपकी आईडी, पासवर्ड, फ़ोटो, ये चीज़ें। सिलेक्शन का जो Procedure रहेगा वो इस प्रकार से है दोस्तों। सिलेक्शन सिलेक्शन के लिए आपको जो शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा परसेंटेज के हिसाब से किसको बुलाते हैं इंटरव्यू के लिए, आपका सारे डॉक्यूमेंटों को चेक करने के बाद में कट ऑफ लगेगी और आपको एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा। एसएसबी के लिए इसमें अलग अलग सेंटर दे रखे हैं। सेंटर इलाहाबाद है, जैसे यूपी में भोपाल है, एमपी में बेंगलोर है, कर्नाटका में कपूरथला, पंजाब में है। आपको एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पर आपको जो एसएसबी का सेंटर दे दिया जाएगा और ये सब है ना एमओडी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो आर्मी की है वहाँ से मिलेगा ये। तो इस प्रकार से आप अपना एसएसबी, जो एसएसबी में सेलेक्ट हो जाएंगे, फिट हो जाएंगे, उनका मेडिकल और एग्जामिनेशन होएगा और उसके बाद में आपको ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह और मेरिट लिस्ट वगैरह आएगी और आप जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं। इस प्रकार से जो भी आपको बता ही दिया था, छः महीने में आपको ज्वाइन करना ज़रूरी है। अगर आप नहीं करते हैं तो आपका ज्वाइनेशन वो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। फार्म स्टार्ट हैं, तो जिस भाई ने भी लॉ स्टूडेंट हैं हमारे, जो भी वो फार्म भर सकते हैं। जो हमारे लॉ के कैंडिडेट हैं, लड़के और लड़कियां जिन्होंने डिग्री कंप्लीट हो चुके हैं, इक्कीस से सताईस साल उम्र है, तो ये फार्म भरें दोस्तों और भारतीय सेना में अफसर बने एडवोकेट जनरल ब्रांच के अंदर, judge advocate general ब्रांच है उसके अंदर, और सारी फैसिलिटियां आपको मिलेंगी एज ए अफसर, और आप परमानेंट कमीशन में भी तब्दील हो सकते हैं। और कुछ साल के लिए अगर आप करते हो तो आपको डिप्लोमा भी मिलेगा इसके अंदर मद्रास यूनिवर्सिटी का। तो इस प्रकार से बहुत ही बढ़िया जॉब है लॉ स्टूडेंट के लिए, जिन्होंने भी लॉ से ग्रेजुएशन की हुई है, डिग्रियां की हुई हैं एलएलबी वगैरह। तो जो मेरे भाई हैं उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। अपना फार्म भरें, तैयारी करें, एसएसबी की कोचिंग लें और एसएसबी क्लियर करें, अफसर बने भारतीय सेना में। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।
आप भी किसी प्रकार की भर्ती की जानकारी या तैयारी करना चाहते हैं तो हमसे संपर्क करें। OmSportsAcademy Tosham, ये हरियाणा के अंदर भिवानी डिस्ट्रिक्ट के तोशाम तहसील के अंदर ये एकेडमी है। आप हमें गूगल मैप पर भी सर्च कर सकते हैं OmSportsAcademy लिखकर। हमारा यूट्यूब के ऊपर भी चैनल है OmSportsAcademy Tosham के नाम से। फेसबुक पर भी हमारा अकाउंट है OmSportsAcademy. इंस्टाग्राम पर भी हमारा OmSportsAcademy के नाम से हमारा अकाउंट है। टेलीग्राम व्हाट्सएप के लिए हमारा नंबर सत्तर छप्पन तीन सौ नब्बे नौ सौ नौ, seven zero five six three nine zero nine zero nine. धन्यवाद।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।